Hello everyone, welcome back to another video. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आने वाले टाइम में मार्केट में क्या लेवल्स बन सकते हैं और मार्केट में ब्रेकआउट होगा या यही MARKET SUSTAIN करेगा। तो सबसे पहले देखते हैं अपन यूएस में जो आज कुछ न्यूज़ आने वाली थी, एक सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा आया अक्टूबर मंथ का, जो कि जो बेटर देन एक्सपेक्टेड आया, तो उससे थोड़ा सा मार्केट में ज़बरदस्त एक बूम देखने को मिला। यहाँ पर डाउ जोन्स का चार्ट देखते हैं तो इसमें लगभग ढाई परसेंट की तेज़ी है, जो कि मार्केट ने यहाँ इस चार्ट पे दिख रहा है अपने को। यहाँ पे मार्केट एक लेवल का रेजिस्टेंस लेते हुए आ रहा है। यहाँ से मार्केट ने बहुत बार इस लेवल को रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे फाइनली अपने को ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अब इसने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया है, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है, तो यहाँ पे यूँ नहीं कि ये सीधे ही ऊपर चला जाएगा। जब मार्केट में इस इतना बड़ा सेल ऑफ आता है ऐसे जिग जैग वाला, तो मार्केट जब भी ऊपर जाता है तो सबसे पहले रेजिस्टेंस हिट करेगा। तो यहाँ पे जो upside momentum slow and steady रहता है और डाउन साइड मार्केट जल्दी आता है। तो यहाँ पे मार्केट में रिट्रेसमेंट के फेज भी आएँगे, ब्रेकआउट भी होंगे और ऐसे कंटिन्यूसली धीरे धीरे अप ट्रेंड में जाएगा। तो यहाँ से डायरेक्ट तो अपन आ, मतलब ऐसा नहीं सोच सकते कि यहाँ से मार्केट डाउ जोन्स चौंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार डायरेक्टली चला जाएगा। हाँ, बड़े गैप अप्स गैप डाउन चलते रहेंगे क्योंकि न्यूज़ बेस पे होता ही है। और एस जी एक्स NIFTY भी लगभग कुछ दो सौ नब्बे पॉइंट के समथिंग कुछ दिखा रहा है। तो एस जी एक्स NIFTY में भले ही थोड़ा सा अच्छा ब्रेकआउट हुआ है क्योंकि इसने एटीन थाउजेंड का जो लेवल अभी अपन ने कल के वीडियो में डिस्कशन किया था कि मार्केट यहाँ अठारह हज़ार और सत्रह आठ सौ तक आ सकता है, तो इस बार इसने अठारह हज़ार का सपोर्ट लेके अच्छा खासा अप मूव दे दिया है। तो मैंने वीडियो में ये चीज़ बताई थी कि मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो बायर्स को मौका नहीं देगा। अब डायरेक्टली अपना जो मार्केट है वो एटीन थाउजेंड के समथिंग क्लोज हुआ है कुछ, और ये, ये रहा अपना NIFTY 18,028 की क्लोजिंग है। अब डायरेक्टली मार्केट ढाई सौ तीन सौ point direct gap up खुलेगा, ना तो बायर्स को मौका मिलेगा ना सेलर्स को मौका मिलेगा कि पुट राइटिंग कर सके। तो मार्केट को जब ऊपर जाना होता है तो किसी को मौका नहीं देता और नीचे जाना होता है तो डायरेक्टली चला जाता है। तो यही मार्केट का एक बिहेवियर है, तो इसी को समझ के अपने को ट्रेड करना है। अब अगर ये जो अभी मार्केट चल रहा है अगर ये सस्टेन करता है तो अपना मार्केट भी लगभग ढाई सौ तीन सौ पॉइंट के समथिंग NIFTY ऊपर खुलेगा। और BANK NIFTY में अपन देख सकते हैं फोर्टी टू थाउजेंड तक के लेवल को। तो अब डायरेक्टली अपन अब इतना बड़ा गैप, गैप अप होने के बाद अपन मतलब अपना जो है क्वांटिटी और रिस्क मैनेजमेंट आ जाता है बीच में, तो अपना जो पोजीशन साइज़ है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाना चाहिए, क्योंकि जनरली जो बड़े गैप अप गैप डाउन होते हैं ना उनमें थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है और इतना मतलब रिस्क की ट्रेड लेना नहीं चाहिए।
और फ़िलहाल तो जो है NIFTY इसमें NIFTY फिफ्टी में जो फ़र्स्ट टारगेट जो है इसके बाद ब्रेकआउट होने के बाद ये 18,600 का जो इसका ऑल टाइम हाई है। और इसकी पॉसिबिलिटी इसलिए ज़्यादा है क्योंकि BANK NIFTY जो है वो अपने ऑलरेडी ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है, जबकि NIFTY जो है तो यहाँ से काफ़ी दूर है। तो सबसे पहले NIFTY में एक अच्छा खासा अपने को अप मूव मिल सकता है। BANK NIFTY थोड़ा सा साइडवेज टू बुलिश रहेगा और NIFTY अपने को थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखा सकता है। और BANK NIFTY का चार्ट देख लेते हैं अपन। तो BANK NIFTY भी इसी अभी forty one thousand seven hundred, six hundred, five hundred के जोन से रेजिस्टेंस ले रहा है। तो कल अपन एक यहाँ पे 42,000 के समथिंग ओपनिंग एक्सपेक्टेड हो सकती है। अगर यहाँ पे ओपन होता है तो यहाँ पे मार्केट एक पोस्ट कैंडल के समथिंग बनाएगा। और अगर मार्केट में ब्रेकआउट, अगर अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ और वॉल्यूम अच्छा है तो मार्केट गैप अप खुलने के बाद भी सस्टेन हो जाएगा और यहाँ से 200 से 300 पॉइंट की और मूवमेंट देके क्लोजिंग देगा, क्योंकि जो बुलिश मार्केट होता है वो सेलर्स को भी मौका नहीं देता है। तो यहाँ पे जितने भी फिर गैप अप खुल के जो लोग ट्रेड करेंगे वो सब फंसेंगे। यहाँ पे जो भी कॉल राइटिंग करेंगे 42,000 से अप साइड, तो वो यहाँ पे सब एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे कल वेट एंड वॉच रहेगा क्योंकि ऑलरेडी न्यूज़ फैक्टरिंग हो चुकी है मार्केट में और अपना मार्केट भी इस यूएस मार्केट को देख के अच्छा खासा गैप अप खुल सकता है। तो कल मेरे हिसाब से कुछ ज़्यादा कुछ ट्रेड के लिए है नहीं, और अगर जिसने कुछ आज पोजीशन बनाई हो वो ज़रूर अपनी होल्ड रख सकता है यहाँ, और एसएल जो है लगभग यहाँ पे इस लेवल के आसपास ट्रेल करके रख सकता है 41,800 के समथिंग। मैंने भी यहाँ बहुत दूर का पुट शॉर्ट किया है, 100 क्वांटिटी है और सेफ साइड के लिए मैंने 41,000 का पुट शॉर्ट किया है। तो ये मैं कल बुक करूँगा इसको। और आज का एक्सपायरी होगा कुछ six thousand six hundred thousand six thousand five hundred के समथिंग कुछ प्रॉफिट हुआ। और बस यही है फ़िलहाल के लिए। तो अब मार्केट अगर ये डाउ जोन्स वगैरह और एस जी एक्स यहाँ सस्टेन करते हैं तो अपना मार्केट अच्छा मतलब अप मूव दे सकता है, क्योंकि जो इन्फ्लेशन डेटा है वो ठीक ठाक आया है, तो उस हिसाब से रेपो रेट वगैरह और इसमें इतने चेंजेस अप डाउन्स नहीं होंगे, तो यहाँ पे मार्केट को एक थोड़ा सा सेंटिमेंटल सपोर्ट तो मिलेगा और बायर्स को मौका चाहिए मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे ये छोटे छोटे कैंडल देख के मार्केट जा तो रहा है ऊपर, पर ज़्यादा सस्टेन करने की प्रोबेबिलिटी नहीं है। यहाँ पे मार्केट को वेट करना चाहिए, जितना अच्छा यहाँ पे कंसल्टेशन करेगा उतना अच्छा अप साइड के लिए रेडी होगा मार्केट। तो देखता है वेट एंड वॉच। तो अभी के लिए इतना ही वीडियो में, thank you.